अशोग घैलोट जिन्दाबाद किनारे और समर्थकों की ये भीर ये बताने के लिए काफी है कि अगर सियासत का कोई बादशा है तो वो है मुख्यमंत्री अशोग घैलोट इससे मुख्यमंत्री अशोग घैलोट के समर्थक विधायकों में भी खासा उच्छा देखने को मिल रहा है खास बात ये है कि ये बात सिर्फ कॉंग्रेस विधायकों की ही नहीं बल कि मुख्यमंत्री घैलोट की सुर्भूज की निर्दलिये विधायक भी जम कर सरहाना कर रह इन में से ही एक रामकेश मीरा भी है इसलिए वे मुखे मंथ्री घैलोत का आभार जतानी अपने समर्थकों के साथ सीम्र पहुंचे यहां उनके समर्थकों ने जम कर स्पी घैलोत के नाम के जैकारे लगाए यही नहीं मीडा के समर्थकों ने मुख्यमंद्री घैलोत को साफा पहना कर उनका अभिनंदन भी किया रामकिश मीडा ने हाल ही में एक बयान में कहा था कि मुख्यमंद्री अशुक घैलोत ही उनके नेता है और अगर सचिन पाइलेट के नेतरत में पार्टी 2023 का विदानसवा चुनाव लड़ती है तो कॉंग्रेस का सूप्रा साफ हो जाएगा यानी साफ है कि घैलोत समर्तक नेता जित संदेश देना चाहते हैं कि 2023 में प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार रिपीट होनी तभी संबब है जब चुनाव सियम अशुक घैलोत के नितरत में लड़ा जाएगा